Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Tazkeer. Guys, इस पर्टिकुलर video में हम लोग बात करने वाले हैं YouTube SEO से रिलेटेड कुछ Mistakes के बारे में, कुछ जो हमसे गलतियां होती हैं YouTube SEO करते वक्त, उन सारी चीजों को हम लोग डिस्कस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं हम लोग कि कौन-कौन सी ऐसी Mistakes हैं जिन्हें हमें अवॉइड करना है। सो गाइस, जो सबसे पहली मिस्टेक है वो है not working on video keywords. देखो, जब कभी भी आप अपना video क्रिएट करेंगे और उस video को क्रिएट करने के बाद आपको उस video को अपलोड करना है, तो उस video को अपलोड करते वक्त आपको कीवर्ड्स का सपोर्ट देना होगा। कहने का मतलब यह है कि आप ये चाहते हैं कि कुछ स्पेसिफिक कीवर्ड्स के ऊपर अगर हमारा video रैंक कराना है हमें, तो हमें क्या करना होगा, उन कीवर्ड्स को लेकर हमें यूज करना होगा टाइटल में, उन कीवर्ड्स को हमें यूज करना होगा डिस्क्रिप्शन में, उन कीवर्ड्स के अराउंड हमें टैग्स बनाने होंगे। थोड़ा सा हमें और भी रिसर्च करनी होगी कि भाई उस कीवर्ड को हम हिट करेंगे, देखेंगे कि उस कीवर्ड के ऊपर हमारे कॉम्पिटिटर के कौन-कौन से जो वीडियोस हैं वो रैंक हो रहे हैं, दूसरे कौन-कौन से वीडियोस रैंक हो रहे हैं, उन लोगों ने किस तरीके से टाइटल डिस्क्रिप्शन लिखा है। शॉर्ट डिस्क्रिप्शन हमें नहीं लिखना है, पूरा बहुत ही डिटेल डिस्क्रिप्शन हमें लिखना है। जितनी हमें स्पेस दी गई है उतनी हमें स्पेस को यूज करना है। टाइटल हमें इस तरीके से लिखना है कि वो लगे कि रीसेंट है। जैसे मैं बात करूं कि अगर मैं कोई टिप्स बता रहा हूं तो मैं उसमें लिखूंगा 10 tips to optimize for local SEO in 2020, right. तो इससे क्या पता चल रहा है कि बड़ा ही रीसेंट जो है वो video है। तो जब हम keyword research करेंगे, हम देखेंगे कि हमें किस तरीके से कीवर्ड्स को फाइनलाइज करना है। उन कीवर्ड्स को फाइनलाइज करने के बाद फिर जब हम उन्हें टाइटल, डिस्क्रिप्शन और टैग्स में लिखेंगे तो उस पर भी हमें ध्यान रखना है कि किस तरीके से हमें लिखना है। जैसे मैंने बताया टाइटल में किस तरीके से हम उसे यूज करेंगे, थोड़े से वो रीसेंट भी हमें लगे। तो पहली गलती तो ये होती है कि आप लोग वीडियोस, video के कीवर्ड्स के ऊपर काम ही नहीं करते। मतलब आप कुछ ऐसा सोचते ही नहीं कि हमें इसी कीवर्ड के ऊपर रैंक करना है। जैसे मैंने कहा यहाँ पर how to do SEO, how to do SEO, ठीक है, और आपका video SEO के ऊपर है तो आपके लिए ये कीवर्ड है जिसके ऊपर आपको काम करना है। तो ये हो गई हमारी फर्स्ट मिस्टेक जो हमसे होती है। सेकंड, हमें बात करनी है इनकरेज पीपल टू सब्सक्राइब। देखो, बीच बीच में, video के बीच बीच में आपको ऐसे एलिमेंट्स डालने पड़ेंगे। अब वो चाहे पॉपअप हो रहे हैं, चाहे वो ग्राफिकल एलिमेंट्स हो, चाहे वो आपको खुद जो है बोलना पड़े, बट आपको ये इनकरेज करना पड़ेगा लोगों को कि वो आपका जो चैनल है उसको सब्सक्राइब करें। देखो, ये एक ऐसी चीज है, जैसे जैसे आपके सब्सक्राइबर्स बढ़ेंगे वैसे वैसे आपकी बाकी जितनी भी मैट्रिसेस हैं वो इंप्रूव होंगी। जैसे अगर हम वॉच टाइम की बात करें तो वॉच टाइम भी डायरेक्टली रिलेटेड है सब्सक्राइबर्स से। जितने ज्यादा सब्सक्राइबर्स होंगे उतने ज्यादा आपका वॉच टाइम होगा। Third thing is make proper thumbnail, limited text, don't be too clickbait. लोग थंबनेल के ऊपर बहुत ज्यादा ध्यान नहीं देते हैं, बट थंबनेल एक ऐसा एलिमेंट है जो आपके सीटीआर को इंप्रूव करता है। जैसे कि जब हम बात करते हैं SEO की, तो SEO में जिस तरीके से हमारा टाइटल और डिस्क्रिप्शन, टाइटल और डिस्क्रिप्शन कंबाइन होके हमारे सीटीआर को इंप्रूव कर सकते हैं, या सीटीआर को अगर आपने टाइटल डिस्क्रिप्शन प्रॉपरली नहीं लिखा है तो सीटीआर को वो डिक्रीज भी कर सकते हैं। तो जैसे कि सीटीआर जैसी इतनी इंपॉर्टेंट मेट्रिक जो हमारी SEO में होती है, उसको टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन जो है।
चेंज कर सकते हैं, अच्छा कर सकते हैं, बुरा कर सकते हैं। उसी तरीके से जो हमारे यूट्यूब की थंबनेल होती है वो भी इस तरीके से होनी चाहिए कि हमारा सीटीआर जो है वो इंप्रूव हो। अब सीटीआर इंप्रूव करने के चक्कर में, लोगों को क्लिक कराने के चक्कर में हमें क्लिक बेट एलिमेंट भी नहीं यूज करना है। क्लिक बेट एलिमेंट हमें नहीं यूज करना है, क्योंकि क्लिक बेट एलिमेंट करोगे सीटीआर बहुत अच्छा आ जाएगा, बट सीटीआर ही केवल एक मैट्रिक थोड़ी ना है जिसे हमें देखनी। अब वो जिसने भी हमारे वीडियो पे क्लिक किया, थंबनेल पे क्लिक किया, वो हमारे वीडियो पे जाएगा, अब वीडियो के कंटेंट को देखना शुरू करेगा। अगर वो क्लिक बेट थंबनेल है और कंटेंट उसे वैसा अंदर नहीं मिला तो क्या होगा, वो वापस आ जाएगा। अब वो वापस आ जाएगा तो वॉच टाइम, रिटेंशन, ये सारी चीजें अफेक्ट होंगी और ये इंपॉर्टेंट मैट्रिक है। यानी कि अगर आपको अपने चैनल की अथॉरिटी यूट्यूब पे बनानी है, यूट्यूब के एल्गोरिथम को समझाना है, बताना है बेसिकली कि हमारा चैनल जो है वो ऑथेंटिक है, आ, हमारा जो चैनल है वो रेगुलर कंटेंट पोस्ट करता है, तो ये सारी मैट्रिसेस को भी आपको प्रूव करना होगा। आपका एक डिसेंट रिटेंशन रेट होना चाहिए, आपका एक डिसेंट वॉच टाइम होना चाहिए। बात क्लियर हो गई। तो ये तीसरी मिस्टेक है थंबनेल। और केवल थंबनेल का मतलब केवल डिजाइन ही नहीं होती है, वो थंबनेल के ऊपर क्लिक आना और वो फिर बाद में बहुत सारे फैक्टर्स को हमारे इन्फ्लुएंस कर सकती है, बहुत सारे फैक्टर्स को चेंज कर सकती है, पॉजिटिव कर सकती है, निगेटिव कर सकती है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से थंबनेल की बात हो गई। फोर्थ इज सीसी, ठीक है, सीसी यानी सबटाइटल्स वगैरह हमें जो है उनको यूज करना है। अब रीजन बताता हूं मैं, सबटाइटल्स यूज करने का रीजन ये है कि सबटाइटल जो होते हैं वो सर्च इंजन उन्हें क्रॉल कर लेता है, तो हमें सबटाइटल्स में थोड़ा बहुत कीवर्ड्स वगैरह को भी यूज करने, क्योंकि सर्च इंजन सबटाइटल्स को समझते हैं, वो समझते हैं कि ये सबटाइटल्स में जो चीज लिखी है वही उसी चीज की इस वीडियो में भी बात हो रही है। तो अगर आप सबटाइटल्स यूज ही नहीं कर रहे हैं तो पहली बात तो ये सबटाइटल्स को यूज करना स्टार्ट कर दें, और अगर आप सबटाइटल्स को यूज कर रहे हैं तो आपको किस चीज का ध्यान रखना है कि आपके जो कीवर्ड्स हैं उनको आप उसमें इंजेक्ट कर दें। Next is not renaming your file name. ये बहुत ही बेसिक सी चीज है, बहुत से लोग गलती करते हैं, बट इसका भी आप ध्यान रखिएगा कि जैसे आपने कोई वीडियो बनाया और कुछ भी वीडियो का कोई भी आ, नाम है, जैसे वीडियो जीरो वन, तो लोग क्या करते हैं इसी नाम से वीडियो को अपलोड कर देते हैं। अपने को क्या करना है, अपने को इसके नाम को चेंज करना है, ठीक है, इसके नाम को चेंज करना है और फिर से थोड़े से कीवर्ड्स या कीवर्ड्स के अराउंड या जो भी हमारा टॉपिक है उसके अराउंड हमें नाम को रखना है, फिर हमें उसे यूट्यूब के ऊपर अपलोड करना है। तो गाइस यहां पर मैंने आपको ये पांच मिस्टेक्स बताई जो जनरली होती हैं जब हम अपने यूट्यूब का ऑप्टिमाइजेशन करते हैं या वीडियो ऑप्टिमाइजेशन करते हैं या यूट्यूब चैनल का SEO करते हैं, तो हमें इन मिस्टेक्स को अवॉइड करना है। गाइस इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.